Hello friends, Manat's Academy में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम ahmedabad-Botad रेलवे लाइन के आमान परिवर्तन की जानकारी हासिल करने वाले हैं। पिछले वीडियो में हमने इस रूट के इतिहास के बारे में देखा था कि कैसे इस लाइन पर पहले मीटर गेज पटरियाँ बिछी हुई थी और कैसे मीटर गेज ट्रेनें ahmedabad से botad तक ही नहीं, सीधा bhavnagar तक यात्रियों को सफ़र कराती थी। फिर बाद में भारत सरकार के यूनिगेज रेलवे के तहत सारी मीटर गेज पटरियों को ब्रॉडगेज में रूपांतरण करने का ऑर्डर आया, जिसके फलस्वरूप राष्ट्र के अन्य मीटर गेज लाइनों की तरह botad bhavnagar लाइन को भी ब्रॉडगेज में परिवर्तित कर दिया गया। फिर कुछ सालों पश्चात जो मीटर गेज ट्रेनें ahmedabad से botad तक चल रही थी, उन ट्रेनों को भी सितंबर 15 2017 तारीख को रद्द कर दिया गया आमान परिवर्तन हेतु। वैसे कहा जाए तो Sabarmati Botad broad gauge conversion का काम 2007 में ही स्वीकृत हो चुका था, लेकिन उस समय इस लाइन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। फिर जाके 2010 में इस लाइन के आमान परिवर्तन के लिए सर्वे किया गया। तब से लेके कितने सालों बाद जाके 2017 में मीटर गेज ट्रेनों को रद्द किया गया और आमान परिवर्तन का काम शुरू हुआ। आपको बता दें कि Sabarmati botad की रेलवे लाइन bhavnagar डिवीज़न के अंडर आती है और इसके आमान परिवर्तन के लिए सरकार ने 1100 करोड़ का बजट आवंटित किया है और अभी तक आधे से ज़्यादा राशि का कार्य पूर्ण कर लिया गया है। अधिकारियों ने लक्ष्य रखा है कि मार्च 2021 में इस कार्य को पूरा कर लिया जाएगा। आपको बता दें कि इस रेलवे लाइन का काम दो चरणों में करने की बात हुई थी। पहला साबरमती से कोतगांगद और दूसरा कोतगांगद से botad तक। वैसे साबरमती से botad तक की दूरी कुछ एक सौ पैंसठ किलोमीटर है। पहले चरण में 77 किलोमीटर का काम किया जाएगा और दूसरे चरण में 88 किलोमीटर का काम होगा। और जब हम स्टेशनों की बात करें तो इस लाइन पर कुल 12 स्टेशन पड़ते हैं। पहला स्टेशन Sabarmati जंक्शन है, फिर gandhigram स्टेशन, अगला है वस्त्रापुर स्टेशन, अगला है सरगेज स्टेशन, अगला है बावड़ा स्टेशन, अगला है धोलका स्टेशन, अगला है कोतगांगद स्टेशन, अगला है अरनेज स्टेशन, अगला है लोथल भुरकी स्टेशन, अगला है धंधुका स्टेशन, अगला है भीमनाथ स्टेशन, अगला है जलीला रोड स्टेशन, फिर आखिर में botad junction आता है। अब ये तो हुई स्टेशनों की बात, आगे कन्वर्शन का काम अभी भी चल रहा है। रेलवे अधिकारियों का कहना है कि इस साल ही काम को पूरा कर लिया जाएगा और एक रेलगाड़ी को जल्द से जल्द शुरू कर दिया जाएगा। चलिए फिर ऐसी ही एक नई अपडेट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।